प्रणाम, मैं Reena Bonik, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। वीडियो को देखिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, अगर नए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
आज मैं आपको कक्षा तीसरी के भाषा माधुरी पुस्तक के पाठ-११ Chu-Chu Ki Topi पाठ को पढ़ाने जा रही हूँ। जैसा कि शीर्षक है Chu-Chu Ki Topi, आप लोगों को अंदाजा हो गया होगा कि यह कहानी एक चूहे की है। यह कहानी नाटक के रूप में है। इस नाटक के प्रमुख पात्र है एक चूहा और अन्य पात्र है अन्य चूहे, दर्जी यानी जो हमारे कपड़े सिलते हैं,
और गोटे वाला यानी जो कपड़ों पे जरी का काम करते हैं।
तो चलिए पाठ शुरू करते हैं और चूहे की टोपी के बारे में जानते हैं। दृश्य एक, एक खाली कमरे में खूब सारे चूहे उछल रहे हैं। वहाँ उन्हें एक गठरी मिलती है। एक चूहा गठरी खोलता है, उसमें से लाल रंग का एक कपड़ा निकाल लेता है। कपड़े को देखकर वह बहुत खुश होता है। पहले दृश्य में दिखाया जा रहा है खाली कमरा है जहाँ पर बहुत सारे चूहे उछल कूद कर रहे हैं। वहाँ पर चूहों को एक गठरी मिलती है। एक चूहा गठरी खोलता है और उसमें से उसे एक लाल कपड़ा मिलता है और उस कपड़े को देखकर वह बहुत खुश हो जाता है। चूहा कपड़ा दिखाते हुए, आह, यह कपड़ा तो बड़ा अच्छा है, मैं इसकी एक टोपी बनवाऊंगा, कपड़ा मैं ले जाऊंगा, टोपी एक सिलाऊंगा। उस कपड़े को देखकर एक चूहा बहुत खुश हो जाता है और सबको दिखाते हुए कहता है कि यह बहुत अच्छा कपड़ा है, इससे मैं एक टोपी बनवाऊंगा। चूहा कपड़ा लेकर बाजार जाता है, बाकी चूहे भी उसके पीछे पीछे जाते हैं। टोपी सिलाने के लिए चूहा उस कपड़े को लेकर बाजार में जाता है और दूसरे चूहे भी उसके साथ साथ जाते हैं। दृश्य दो, अभी दूसरा दृश्य। बाजार में लोग तरह तरह के सामान बेच रहे हैं। दूसरे दृश्य में दिखाया जा रहा है एक बाजार है जहां पर तरह तरह की दुकानें हैं और लोग तरह तरह के सामान बेच रहे हैं। चूहा, दर्जी भैया दर्जी भैया जरा मेरी टोपी तो सिल दो। चूहा दर्जी से बोलता है, दर्जी भैया मेरी टोपी तो सिल दो। दर्जी फटकार कर, चल हट, मैं नहीं टोपी सिलता, मुफ्त में काम कराने आ गया। दर्जी डांटते हुए, जाओ यहाँ से, मैं नहीं टोपी सिलता, मुफ्त में बिना पैसे देकर काम कराने आ गया। चूहा, देख सिल दे मेरी टोपी नहीं तो। इस पर चूहा गुस्से में बोलता है दर्जी को, देखो मेरी टोपी सिल दो नहीं तो। दर्जी गुस्से में, नहीं तो क्या करेगा? दर्जी भी गुस्से में चूहे को बोलता है, अगर मैं तुम्हारी टोपी नहीं सिलूंगा तो तुम क्या करोगे?
चूहा, रात को आऊंगा, अपनी फौज लाऊंगा, कुतर कुतर कर सारे कपड़े तुम्हें मजा चखाऊंगा। इस पर चूहा दर्जी को बोलता है, मैं रात को आऊंगा, अपनी फौज मतलब और भी चूहे लाऊंगा और कुतर कुतर कर तुम्हारे दुकान में जितने कपड़े हैं उन सबको कुतर कुतर कर तुम्हें मजा चखाऊंगा, तुम्हें सबक सिखाऊंगा। दर्जी डर कर, ला भाई तेरी टोपी सिल देता हूँ, मेरे कपड़े मत कुतरना। इस पर दर्जी डर जाता है और चूहे से कहता है, ला ला तेरा तेरा कपड़ा दे, मैं टोपी बना देता हूँ, पर मेरे कपड़े मत कुतरना। चूहा अपने आप से, आह टोपी पहनकर कितना मजा आएगा। जब दर्जी ने उसका कपड़ा ले लिया टोपी सिलने के लिए, चूहा अपने आप से बोलता है, आह टोपी पहनकर कितना मजा आएगा। दर्जी, चूहे भाई यह लो आपकी टोपी सिल गई। दर्जी टोपी सिल देता है और उसे चूहे को दे देता है। चूहा, भाई वाह टोपी तो बहुत बढ़िया सिली है, इस टोपी में गोटा लगवा लूँ तो मेरी यह टोपी चमकने लगेगी। सिली हुई टोपी देखकर चूहा कहता है, मेरी टोपी तो बहुत अच्छी सिली है, अगर मैं इस पर गोटा लगा लूँ यह चमकने लगेगी और भी अच्छी दिखेगी। चूहा फुदकता हुआ गोटे वाले की दुकान पर जाता है। चूहा फुदकता हुआ खुशी से उछलता हुआ गोटे वाले की दुकान पर जाता है। चूहा, गोटे वाले भैया जरा मेरी टोपी में गोटा तो लगा दो। गोटे वाले की दुकान पर जाकर चूहा बोलता है, मेरी टोपी में गोटा तो लगा दो। गोटे वाला, जा भाग यहाँ से। गोटे वाला बोलता है, जाओ यहाँ से भागो। चूहा, देख लगा दे नहीं तो। इस पर चूहा गुस्से में गोटे वाले से बोलता है, देखो मेरी टोपी में गोटा लगा दो नहीं तो। गोटे वाला, बोल गोटा नहीं लगाऊंगा तो क्या करेगा तू? इस पर गोटे वाला बोलता है, अगर मैं तुम्हारी टोपी में गोटा नहीं लगाऊंगा तो तुम क्या करोगे? चूहा, रात को आऊंगा, अपनी फौज लाऊंगा, कुतर कुतर कर सारे गोटे तुम्हें मजा चखाऊंगा। चूहा गोटे वाले से कहता है, मैं रात को आऊंगा, अपनी फौज अर्थात मेरे सारे चूहों, जितने चूहे हैं सब चूहों को अपने साथ लाऊंगा और कुतर कुतर कर तुम्हारे गोटे तुम्हें मजा चखाऊंगा। गोटे वाला डर कर, अरे भैया चूहे मेरा गोटा मत कुतरना, मैं तेरी टोपी में गोटा लगा दूंगा। इस पर गोटे वाला डर जाता है और चूहे से कहता है, देखो मेरा गोटा मत कुतरना, मैं तुम्हारी टोपी में गोटा लगा दूंगा। चूहा गोटे वाले को टोपी देकर इधर उधर चक्कर लगाता है। चूहा गोटे वाले को अपनी टोपी दे देता है गोटे लगाने के लिए और इधर उधर घूमते रहता है। चमचम टोपी चमकेगी, मैं राजा बन जाऊंगा, चूचू मौज उड़ाऊंगा।
चूहा शीशे में अपनी सूरत देखकर खुश होते हुए, आह, टोपी तो बहुत चमक रही है, इस टोपी को पहनकर मैं बिल्कुल राजा लग रहा हूँ। टोपी पहनने के बाद चूहे ने अपनी शक्ल शीशे यानी मिरर में देखा तो उसे बहुत अच्छा लगा, वह बहुत खुश हो गया। उसकी टोपी बहुत चमक रही थी। उसने अपने आप से कहा, इस टोपी को पहनकर मैं बिल्कुल राजा लग रहा हूँ। यह कहकर चूहा जंगल की ओर चल पड़ता है और चूहा राजा की तरह जंगल की ओर चल पड़ता है। तो कैसी लगी आप लोगों को चूहे की कहानी? मज़ेदार है ना? देखा आप लोगों ने कैसे एक छोटे से चूहे ने सबको धमकी देकर, सबको डराकर अपना काम करवा लिया। चूहा होता छोटा है लेकिन बहुत खतरनाक होता है, क्योंकि वह सब चीज़ों को बर्बाद कर सकता है, वह सब चीज़ों को कुतर कर नष्ट कर देता है। तो आज के लिए बस इतना ही। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल बटन पर क्लिक करें ताकि आपको मेरे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। धन्यवाद।